नमस्कार दोस्तों, मैं मनीषा आप सबका स्वागत करती हूँ manisha kitchen में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी को लेकर चलूँगी अपने हरे भरे खेतों में। दोस्तों यहाँ पे हमने अपने खेतों को काफ़ी हरा भरा किया हुआ है, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। यहाँ पे हमने लहसुन लगाया हुआ है। चलिए यहाँ से हम लहसुन के हरे पत्ते को ले लेते हैं। और यहाँ पे हमने हरे पत्ते के प्याज लगाए हुए हैं, तो यहाँ से हम हरे पत्ते के प्याज भी उखाड़ लेते हैं। और ये रहा हरा धनिया, हम अपने ज़रूरत के हिसाब से हरा धनिया को भी ले लेते हैं। दोस्तों हम अपने खेतों से ताज़ी ताज़ी सब्जियाँ काट लिए हैं। अब चलिए दोस्तों इन सभी सब्जियों को लेकर चलते हैं धोने के लिए। हम अपने खेतों से कोई भी हरी सब्जी ले आते हैं, पहले इसे साफ पानी से धुलते हैं, इसके बाद ही काटते हैं। चलिए दोस्तों इन सभी सब्जियों को पहले छांट लेते हैं, क्योंकि इसमें कुछ खराब पत्ते भी रहते हैं। यहाँ पे हम लहसुन लिए हुए हैं। लहसुन का जो सबसे नीचे वाला पत्ता है इसे हटा देंगे और इसके बाद जो नीचे का जड़ है जिसमें कि मिट्टी लगा हुआ है, इस तरह से चाकू से काट देंगे और किनारे किनारे जो पत्ता है उससे भी काट देंगे। ये देखिए दोस्तों लहसुन का पत्ता एकदम क्लीन हो गया। इसी तरह से सभी को साफ करके तैयार कर लेते हैं। दोस्तों अब मैं आ गई हूँ अपने किचन के पास और आज मैं बहुत ही बढ़िया रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो आप लोग भी मेरे वीडियो पे शुरू से आखिरी तक बने रहिए। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में बने बेल आइकन घंटी को भी क्लिक कर दीजिए ताकि मेरा कोई भी वीडियो आप लोगों से मिस न होने पाए। चलिए दोस्तों चूल्हे में आग जला देते हैं और कुकर में मैं चावल रखी हूँ पकने के लिए और इसमें लकड़ी लगा देती हूँ। दोस्तों ठंडी के मौसम में चूल्हे पे खाना बनाने में बहुत ही अच्छा लगता है, साथ साथ सिकाई भी होती रहेगी हाथ पैर की और खाना भी बनता रहेगा। तो देखिए दोस्तों चूल्हे पे चावल हमारा पक रहा है और इधर मैं सब्जी की तैयारी कर रही हूँ। दोस्तों इस समय दो तीन दिन से बहुत ही ज़्यादा गलन है, तो गैस पे तो बिल्कुल खाना बनाने का मन नहीं करता है, मन करता है चूल्हे पे बनाऊं और हाथ पैर सेकती रहूं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हम आलू लिए हैं सब्जी में और टमाटर लिए हैं, प्याज लिए हैं, अदरक लहसुन और हरा मिर्च लिए हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आलू के पीसेस हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। और हाँ दोस्तों मैं कब से बक बक करती जा रही हूँ, आप लोगों को बताई भी नहीं कि आज मैं कौन सी रेसिपी बनाने जा रही हूँ।
आप लोगों में से कुछ लोग तो समझ गए होंगे कि आज मैं कौन सी रेसिपी बनाने जा रही हूँ, क्योंकि ये सब सामान देखकर आप लोग समझ ही गए होंगे। जो लोग नहीं समझे होंगे, चलिए दोस्तों बता ही देती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ aloo kachalu, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ख़ास तौर से ठंडी के मौसम में ये खाने में मज़ा ही आ जाता है। तो यहाँ पर हम हरा मटर का दाना लिए हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, चावल में सीटी भी दे दिया। चावल हमारा पक गया है। चलिए चावल को चूल्हे से नीचे उतार देते हैं। और यहाँ पे हमने सभी सब्जियों को तैयार कर लिया है। तो चलिए चूल्हे पे रखते हैं कढ़ाई और kachalu बनाना शुरू करते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ तेज़पत्ता और साबुत जीरा का तड़का लगाती हूँ। aloo kachalu में साबुत जीरा का तड़का बहुत ही अच्छा लगता है। जीरा को चटकने देती हूँ। जीरा हमारा चटक चुका है और तड़का भी लाल हो गया है। तो चलिए इसमें डाल देते हैं कटा हुआ प्याज। इसे धीमी धीमी आंच पर हल्का ब्राउन होने तक भूनती हूँ। अब मैं इसमें डाल देती हूँ अदरक, लहसुन और हरा मिर्च का पेस्ट। इन सभी को डालने के बाद इसका कच्चापन दूर होने तक धीमी धीमी आंच पर चलाते हुए भूनूंगी। इसमें से खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। जब अदरक लहसुन का पेस्ट भुना जाता है तो इसका सुगंध काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये देखिए दोस्तों, इसका कच्चापन दूर हो गया है। प्याज, अदरक, लहसुन सभी अच्छे से हम भून लिए हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं कटा हुआ आलू। आलू को डालने के बाद इसे अच्छे से चला देते हैं। ये देखिए दोस्तों, आलू काफ़ी अच्छे से जो है कि भूनेंगे। आलू को हम धीमी धीमी आंच पर चलाते हुए भूनेंगे चार से पाँच मिनट तक, ताकि ये आलू मुलायम हो जाए। तो अब हम इसमें डाल देते हैं हरा मटर। सभी मटर को एक साथ डाल देते हैं और इसे भी चलाते हुए भूनेंगे। aloo kachalu बनाते समय इसे बहुत ही अच्छे से चलाया जाता है और भुना जाता है, तभी इसका टेस्ट बढ़िया आता है। aloo kachalu को चलाते हुए भून लिए हैं। अब हम इसे दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे ताकि मटर और आलू नरम हो जाएं।
दो मिनट हो चुके हैं, चलिए थाली को हटाकर चेक करते हैं। वाह दोस्तों, इसमें से खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है और ये देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब हम इसे चला देते हैं, ऊपर नीचे कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, आलू मटर काफ़ी अच्छे से मुलायम हो गए हैं। अब इसे हम चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे थोड़ी देर तक। और इसे तो देखकर मुंह में एकदम पानी आ रहा है दोस्तों, आलू भी एकदम नरम हो गए हैं। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं कटा हुआ टमाटर। टमाटर को डालने के बाद इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। अब इसे चलाकर अच्छे से मिक्स करते हैं। अब इसे एक मिनट के लिए ढक देते हैं ताकि टमाटर बढ़िया से गल जाए। दोस्तों, हमारे बनारस में तीन चार दिन से गलन बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। थोड़ा सा भी अगर काम कर लीजिए तो हाथ पैर एकदम गलने लगता है बर्फ़ी की तरह। जब तक आप हाथ पैर सेकेंगे नहीं तब तक कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मैं भी चूल्हे पे आज खाना बना रही हूँ कचालू और अपना हाथ पैर सेकती जा रही हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये कचालू अच्छे से जो है कि भुना गया है। अब बारी आती है इसमें मसाला डालने की। तो मसालों में हम डाल देते हैं एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और यहाँ पर हम कुछ लिए हैं हरे मसाले। सभी मसालों को डाल देते हैं। और हाँ दोस्तों, धनिया पाउडर में ही हम गरम मसाला मिक्स किए हुए हैं। सभी मसालों को डालने के बाद इसे धीमी धीमी आंच पर चलाते हुए भूनेंगे। मसालों को चलाते हुए भून लिए हैं। अब इसे कुछ देर के लिए थाली से ढक देते हैं ताकि मसाले हमारे अच्छे से पक जाएं। चलिए थाली को हटाकर चेक करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मसाले बहुत ही अच्छे से पक रहे हैं। अब इसे हम चला देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मसाले बहुत ही अच्छे से भून गए हैं। अब इसे हम बढ़िया से चलाकर और इसमें ग्रेवी के अनुसार पानी डाल देते हैं। अब आंच को हल्का सा बढ़ा देते हैं और इसे पकने देते हैं।
ये देखिए दोस्तों, aloo kachalu हमारा लगभग बनकर तैयार ही होने वाला है और यहाँ पर हमने बाजरे वाली लिट्टी लगाई हुई है। aloo kachalu के साथ ये लिट्टी खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये लिट्टी भी हमारा तैयार हो गया है और इसके साथ हम खाने के लिए चावल भी बनाए हुए हैं। ये देखिए दोस्तों, गर्मा गर्म kachalu हमारा बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही स्वादिष्ट बना हुआ है। आप लोग भी घर पर एक बार ज़रूर इस तरह से ये रेसिपी ट्राई करिए। ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। ठंडी के मौसम में तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप लोग भी इस ठंडी में इस तरह से aloo kachalu बनाइए और इसके स्वाद का आनंद लीजिए। अपना अनुभव मुझे कमेंट में दीजिए। तो आज का हमारा सुबह का खाना बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही बढ़िया बना हुआ है। आज सुबह के खाने में हम बनाए हुए हैं aloo kachalu और ये बाजरे वाली लिट्टी और यहाँ पे हम बनाए हुए हैं चावल। तो चलिए दोस्तों सर्व करते हैं। इसके साथ हम लिए हैं सलाद और अचार लिए हैं। यहाँ पर हम गोभी का अचार लिए हुए हैं। आप कोई भी अचार ले सकते हैं। गोभी के अचार का वीडियो हम बनाए हुए हैं, आप लोग जाकर देख सकते हैं। और आप लोग भी गोभी का अचार बनाइए, इसके स्वाद का आनंद लीजिए। इस ठंडी में बहुत ही ज़्यादा गोभी इस समय मिल रहा है, ज़रूर आप लोग बनाइएगा, ट्राई करिएगा। दोस्तों आज का हमारा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम फिर मिलेंगे ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Bye bye.